कहते हैं भय बिन प्रीति न होई, यानी कि बिना ताकत के प्रेम नहीं होता है। उस देश को कोई भी देश इज्जत नहीं देता है जिसके पास ताकत न हो। और अब भारत चीन की उस पॉलिसी को खत्म करने वाला है जो नेहरू ने कभी चीन को वादा किया था। आखिर कौन सी पॉलिसी है और क्यों भारत इसे खत्म कर रहा है? साथ ही साथ स्वीडन अपना सब कुछ भारत को न्योछावर करने के लिए तैयार हो गया है और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत को मिला सबसे बड़ा धोखा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। 70 साल पहले अगर नेहरू ने हिम्मत दिखाई होती तो शायद Tibet भी आजाद होता और हमारी जमीन भी चीन के पास न होती, लेकिन उस वक्त नेहरू ने चीन की वन China पॉलिसी का समर्थन करके चीन का पिछलग्गू बनना स्वीकार किया था। हमारी कमजोर विदेश नीति का ही फल है कि 1947 में हम आजाद हुए और 1948 में इजराइल अस्तित्व में आया, लेकिन दोनों आज इस वक्त किस जगह पर हैं यह आप तुलना करके देख सकते हैं। एक देश जहां हथियार बेच रहा है तो दूसरा देश हथियार खरीद रहा है। एक देश दुनिया में अपने हथियारों का लोहा मनवा रहा है तो दूसरा देश अभी हथियार बना ही रहा है। वैसे चीन की वन China पॉलिसी में अब सबसे बड़ा रोड़ा बन गया है ताइवान, और भारत खुलकर ताइवान को समर्थन देने में लगा हुआ है। चीन के थिंक टैंक को अब यह डर लग रहा है कि भारत आगे बढ़कर कहीं ताइवान के साथ अपने राजनयिक संबंध स्थापित न कर लें। चीन की न्यूज एजेंसी सिन्हुआ का रिपोर्ट है कि भारत अमेरिका के साथ मिलकर ताइवान के साथ कुछ ऐसा कर सकता है जिसके बाद ताइवान पर कब्जा करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि दुनिया में ताइवान को एक राष्ट्र का मान्यता मिल जाएगा। चीन अच्छी तरीके से जानता है कि PM Modi उस दिशा में बढ़ चुके हैं और अब चीन की वन China पॉलिसी का समर्थन करने का वक्त चला गया है। और साथ ही साथ अब तो चीन ताइवान पर कब्जा भी नहीं कर सकता है, क्योंकि जिस तरह से अमेरिका और ताइवान के बीच पैक्ट साइन हुआ है उस आधार पर अगर चीन ऐसी कोशिश भी करता है तो उसे अमेरिका से सीधे-सीधे टकराना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ जिस तरह से चीन और भारत के बीच हालात हैं वो देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि लड़ाई होकर रहेगी। चीन ने वह हालात पैदा कर दिया है कि चीन अपने पैर पीछे नहीं ले सकता है। ऐसे में या तो वह खुद या तो वह खुद का नुकसान करेगा या फिर भारत का नुकसान करेगा, क्योंकि डोकलाम के समय जब उसने अपने पैर पीछे खींचे थे तो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में उसका बड़ा मजाक बना था। और अब अगर वह फिर से ऐसा करता है तो शी जिनपिंग की छवि पूरी तरीके से दुनिया में बिगड़ जाएगी, इसलिए जिनपिंग ऐसा नहीं करेगा। ऐसे में चीन ने भी अपनी तैयारी शुरू कर दी है तो भारत ने भी उसके जवाब में तैयारियों को पुख्ता कर लिया है। इसी क्रम में भारत बेतहाशा हथियारों और लड़ाकू विमानों को खरीद रहा है। भारत को अपने लड़ाकू विमानों के बेड़े में 145 नए विमानों को जोड़ना है, जिसकी वजह से यह कॉन्ट्रैक्ट France, अमेरिका और यहाँ तक कि स्वीडन लेने के लिए जी जान से लगे हुए हैं। इस डील के लिए भारत की शर्त यह है कि भारत टेक्नोलॉजी को चाह रहा है। भारत चाह रहा है कि खासकर लड़ाकू विमानों के जो बड़ी टेक्नोलॉजी होती है वह इंजन की होती है, वह भारत को मिल जाए। और France और अमेरिका जैसे देश यह नहीं चाह रहे हैं कि इतनी छोटी सी खरीदारी पर उनके सालों की मेहनत को भारत यूं ही ले जाए। ऐसे में France और अमेरिका के साथ भारत की डील पक्की नहीं हो पा रही है। वहीं अब आगे बढ़कर ग्रिपेन ने एक बड़ा फैसला ले लिया है, जिसकी वजह से भारत को अपना फैसला बदलना पड़ सकता है। स्वीडन की कंपनी साब अपने ग्रिपेन विमानों को भारत को बेचना चाहती है और इस कंपनी ने अब यह ऐलान कर दिया है कि भारत चाहे जितनी मात्रा में स्वीडन के ग्रिपेन विमानों को खरीदे, वह अपनी सारी टेक्नोलॉजी भारत को देगा। साथ ही साथ भारत के कावेरी इंजन बनाने में भी भारत की मदद करेगा और भारत में ही अपना एक मैन्युफैक्चर का यूनिट भी लगाएगा, अपनी एक यूनिट भी लगाएगा, ताकि भारत को मेंटेनेंस की सुविधाएं हमेशा मिलती रहे। वैसे आपको बता दें, भारत ने हाल ही में कहा था कि भारत का तेजस टू लगभग ग्रिपेन के बराबर है। ऐसे में भारत ग्रिपेन को क्यों खरीदेगा? लेकिन अब जिस तरह से स्वीडन ने नया ऑफर दिया है, उसे देखते हुए भारत अब खरीदने की सोच सकता है, क्योंकि जिस टेक्नोलॉजी का इंतजार भारत कर रहा है अब उसे इस खरीदारी के बाद आसानी से मिल जाएगा। वहीं दूसरी तरफ संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत को बड़ा धोखा मिलने वाला है। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में दो टूक शब्द में संयुक्त राष्ट्र को बड़ा ही अच्छे तरीके से झकझोरा था और कहा था कि इन हालातों में जब भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का परमानेंट मेंबर क्यों नहीं है और भारत के पास भी वो सारी शक्तियां होनी चाहिए जो कि इन पांच देशों के पास है। ऐसे में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को एक रिफॉर्म की जरूरत है। हालांकि 75 साल हो गए हैं और आज भी पांच देशों के पास संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की शक्तियां केंद्रित है और ये पांच देश ही जैसे चाहते हैं वैसे अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि चीन हमेशा भारत के प्रस्ताव पर किसी न किसी तरीके से वीटो लगा देता है। अब जब यह मांग बहुत तेज होने लगी है तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में इन देशों ने यह निर्णय लिया है कि हाँ, रिफॉर्म करते हैं, लेकिन रिफॉर्म के साथ जो शर्त लगा रखी है वो बाकी सब मायनों को खत्म कर देता है। आखिर क्या शर्त है? तो जिस तरह से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में बवाल उठा है कि परमानेंट मेंबर के साथ भी वैसा ही होना चाहिए जैसा कि अस्थायी सदस्यों के साथ होता है कि 10 साल या 5 साल के अंतराल में वो बदले जाते हैं। ऐसे में परमानेंट मेंबर भी बदले जाने चाहिए और उनकी जगह नए मेंबर्स आने चाहिए। लेकिन अब इन देशों ने मिलकर ये निर्णय लिया है कि नए परमानेंट सदस्यों को जोड़ा तो जाएगा, लेकिन उन्हें वीटो पावर नहीं दिया जाएगा। जब वीटो पावर ही नहीं दिया जाएगा तो उस परमानेंट मेंबर के होने से क्या फायदा है? यह तो वही बात हो गई कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद समानता की बात करता है, लेकिन खुद उसके अंदर ही समानता नहीं है, खुद उसके परमानेंट मेंबर में अंतर है। आखिर क्यों नहीं मिलना चाहिए वीटो पावर? ये पांच देश ही अपने हाथ में सारी शक्तियां क्यों रखना चाहते हैं और बाकी देशों को क्यों दोयम दर्जे का बनाकर रखना चाहते हैं? वैसे आपको क्या लगता है, अब आगे बढ़ने के लिए क्या भारत को स्वीडन की ऑफर को स्वीडन के ऑफर को मान लेना चाहिए? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।